नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त को धारा 17 के प्रावधानों के अंतर्गत किस प्रकार हटाया जाता है, यदि उनके अनुसार कोई गलत निर्णय या पक्षपात करते हुए पीआईओ को बचाने का कार्य किया जाता है तो उसके बारे में एक शिकायत पत्र राज्यपाल महोदय को किस प्रकार लिख सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से नए हैं, जो पहली बार इस चैनल से जुड़े हुए हैं, वो लाल कलर का सब्सक्राइबर का बटन है वो अवश्य दबा लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी आरटीआई या भ्रष्टाचार का उजागर करने का अनेकों प्रावधान लोक शिकायत, लोकायुक्त, मानवाधिकार निगरानी विभाग में किस प्रकार शिकायत दर्ज करवाकर भ्रष्टाचार को कम कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं इस चैनल के माध्यम से। तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके। सूचना का अधिकार अधिनियम की धारा 17 में राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त को हटाने का प्रावधान है, जिसकी शिकायत हम लोग अपने राज्य के राज्यपाल महोदय से कर सकते हैं। तो किस किस स्थिति में करेंगे, कैसे करेंगे, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। लगातार इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखेंगे। सेवा में माननीय राज्यपाल महोदय, विषय राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त को धारा 17 के प्रावधानों के अंतर्गत हटाए जाने के संबंध में महाशय, मैं अपना नाम पूरा पता लिखेंगे। मैं आरटीआई कार्यकर्ता के रूप में 2017 से ही काम करता आ रहा हूं। इस बीच मैंने हजारों आरटीआई आवेदन किया हूं एवं सैकड़ों सुनवाई सूचना आयोग में कर चुका हूं। इस बीच मुझे राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त के निम्नलिखित त्रुटियों का उजागर हुआ है, जिसका साक्ष्य संलग्न है। जो भी साक्ष्य आप लोगों को हो वो अवश्य रखेंगे, बात संख्या सहित उसमें वर्णन कर देंगे। पहला, उनके द्वारा दिवालिया न्याय निर्मित किया गया है। दूसरा, वे अपने पदावधि के दौरान अपने पद के कर्तव्यों से परे किसी वैतनिक नियोजन में लगा हुआ है या वो कहीं और दूसरे जगह किसी और पद पर वेतन निक नियोजन में लगे हुए हैं, वो कहीं और से उनको इनकम का स्रोत हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी शिकायत पत्र कर सकते हैं। तीसरा, वह ऐसे किसी अपराध के लिए दोषी ठहराया गया है जिसमें राज्यपाल की राय में नैतिक अधमता अंतर्वलित है। चौथा, राज्यपाल की राय में मानसिक या शारीरिक अक्षमता के कारण पद पर बने रहने के अयोग्य है। यदि राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त मानसिक स्थिति से भी या शारीरिक स्थिति के कारण वो ठीक से निर्णय नहीं ले पाते हैं, तो वैसे स्थिति में राज्यपाल को भी आवेदन देकर उसकी शिकायत पत्र लिख सकते हैं तथा उनकी राय में यदि वह सही पाया जाता है तो उसे उसके पद से हटाया जा सकता है। पांचवा, उसने ऐसे वित्तीय या अन्य हित अर्जित किए हैं जिसमें राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या राज्य सूचना आयुक्त के रूप में उसके कृत्यों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना है, तो ऐसे स्थिति में भी उन्हें हटाया जा सकता है। छठा, मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त द्वारा आवेदन के साथ आवेदक के साथ भेदभाव पक्षपात करते हुए सूचना अधिकार अधिनियम के नियमानुसार आदेश या निर्देश नहीं पारित करता है, तो ऐसे स्थिति में भी हम लोग अपने अपने राज्य के राज्यपाल महोदय से शिकायत अवश्य करें और उस पर अगर सामूहिक शिकायत हो तो और अच्छी बात है। इस प्रकार हम लोग सूचना आयोग या राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के खिलाफ भी शिकायत पत्र लिखकर सूचना आयोग में हो रहे गड़बड़ी को ठीक करने में लगे रहेंगे। तो आशा है राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त अपने कृत्य कर्तव्यों से अपने आवेदक को या पीआईओ को ऐसा कोई आदेश या निर्देश नहीं देंगे जो कि नियम विरुद्ध हो। जय हिंद।